अब न्याय होकर रहेगा आपको इरोग नहीं सकते हैं नीती का शाशन होगा, दर्म का आचरन होगा, परामरी का हथ सबको मिलेगा इस इराके का एक साथी, आपका एक बेटा, आपका एक भाई है तब भी न्याय जीता था, विश्वास रखिये फिर न्याय जीता इस सबकी की कॉंग्रिस संदेश यात्रा आज कैथल यानिकी सुर्जेवाला के गड़ पहुंची कैथल में संदेश यात्रा जैसी ही दाखिल हुई तो कारिकरताओं ने अपने नेताओं का जोरदार स्वागत किया हाथों में कॉंग्रिस का जंडा और जुबान पर सुर्जेवाला और सैलजा के नारों से कैथल की सडकों पर आज सुर्जेवाला और सैलजा ने अपना दम दिखाया वह इस मोगेबर रंदीप सिंग सुर्जेवाला ने कहा कि हर्याणा में लोगसबा की 10 सीटें कॉंग्रिस जीतेगी उन्होंने कहा कि हर्याणा की केंदर की सरकार की निर्माण में एहम भूमिका होगी और राहुल गांधी के नेत्रित्व में देश की सरकार बनेगी हर्याणा इंदुस्तान में अब न्याय होकर रहेगा आप कोई रोग नहीं सकता नीकी का शाशन होगा दर्म का आचरन होगा बराबरी का हग सब को मिलेगा अब कभी कोई दलिक पिछडे गरीब छोटे किसान छोटे दुकानदार महिला और वाजवान के हग पर किसी शाशक को नहीं करने देंगे कोर्व की तरह साथियों कोर्व की तरह कि आज के जो कि चंडीकड़ और दिल्ली के शाशक उनकी संख्या जादा दिखती कोर्व की भी संख्या प्रण्टु मैं आज आपस पूछता है इस इलाके का एक ताखी आपका एक बेटा आपका एक भाई सुर्जीवाला ने कहा कि लाको किसान तीन कृशी कानूनों के खिलाफ आंदोलन करते रहे सात्सो किसानों की जान चले गई मगर जिनको वोट देकर चुना था वे कहा थे सुर्जी वाला ने कहा कि उनकी लड़ाई सत्ता परिवर्तन की नहीं जबकि पूरे देश में विवस्था परिवर्तन लाने की है वहीं इस मौके बर कुमारी सेलजा ने कहा कि जुमले बाजी बहुत हो चीकी है लोग असली मुद्दों पर आना चाहते हैं सरकार के जुट अब समझ चुके है सेलजे ने कहा कि भाजपा जजपा के दस वर्षों के शासन से देश और प्रदेश की जंता पूरी तरह से तंगा चुकी है मेंगाई, बेरोजगारी और प्रष्टाचार अपनी चरम सीमा पर है देश का हर वर्ग को सरकार बदलने का मन बना चुकी है बता देगी कैसल में कॉंग्रेस संदेश यात्रा पहुंचने पर जाखोली अड़ा, बस्टैंड, प्योवा, चौक, पार्क रोड पर कारेकरतों द्वारा भव्य स्वागत किया गया क्रेन से बड़ी फूल माला और नारियल की माला पहना कर भी भव्य स्वागत किया गया कैसल से जैपाल रसूलपूर, पंजाब केस्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद